नमश्कार सौगत आपका केगया नूस में हूँ आपकी साथ एक अंच्छा सिंग्राशक कर ये शुरुवात करते ही खबर क्यों बिहारी की हुआ इबं लोगप्री विधाय का तक परिशम से सब्त दिवशे संगीत में शीमत भागवत कथक आज भक्ती में वातावरण के बीच समापन हुआ अपनी लोगप्री विधाय के आमंतर को दर्शिग्रत रखते हुए आज के विशाल भंडारे में शेतर के लाखो लोग भंडारे में प्रशाद गरहन करने पहुँचे जहां शेतर से आये शर्धालों के इस विदा के लिए विधाय के वाम उनके सहयोगी कारिकर मिस्तल के म इंगेट पदर दिनात रहे ताकि शर्धालों को प्रशाद गहन कने में कोई समस्या उत्पन ना हो हलाकि संपूर्ण कारिकम बस्तल को शेतर स्यानने वाले श्रधालों की संक्या को दश्रिग्रत रखते हुए पंडाल निर्मित कराए गया था जहां पर श्रधालों को प्रशाद ग्रहन करने के दोरान किसी भी प्रकार की परिशानी का सामना ना करना पड़े प्रशाद ग्रहन के उपराथ जब मीडिया कर्मेद और आकारिकम के समद्ध में जौन करनी चाहे तो श्रधालों ने अपने लोग प्रेनेता की प्रशनसा करते नहीं ठक रहे थे एबं अपने विधाय की इस अनुकर्णिय पहल की भूरी प्रशनसा कर रहे थे इस बीच छिवा विधाय के राली लक्षम बेटी का जनमदीवस भी बड़े हर्शुलास के बीच मनाया किया हालाकि है पहला बकाया होगा जब किसी राजनेता ने अपनी इकलोती पुत्री का जरम दिवाश शेत्र की जनता आजनादन की बीच मनाने का सहासी का कारक किया हो शेडोर से सुनिल दुवेदी की रिपूर्ट अब इक लिए बस इतना ही हमारे चेनल को लाइक शेंड सब्सक्राइब करना ना भूलें